नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Smartstock Traders मेरे यूट्यूब चैनल पे। बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर थोड़ा निफ्टी का एनालिसिस कर दीजिए, niftybees का, और बाज़ार क्या है कि ऐसे ही गिरते रहेगा क्या, हमारे पैसे ऐसे ही डूबते रहेंगे, सारा जगह रेड बात छाया हुआ है, क्या हम सारा कुछ गवा देंगे? तो ये मैं कंप्लीट एनालिसिस आपके लिए लेकर के आया हूँ। ध्यान से वीडियो को देखिएगा तो कुछ समझ में आएगा आपके। इससे पहले मैं आज के पूरे कंप्लीट ईटीएफ का एनालिसिस करके एक वीडियो डाल चुका हूं दोस्तों, जिन लोगों ने नहीं देखी वो मेरी लेटेस्ट वीडियो है, जा करके मेरे चैनल पे आप देख लीजिए। अभी बात करते हैं niftybees की। तो niftybees जो है, यहाँ पे मैंने दो इंडिकेटर लगाए हुए हैं, इसका एनालिसिस हम लोग करते हैं। ध्यान से आप देखेंगे कि जो ऊपर वाला इंडिकेटर है वो हंड्रेड डे मूविंग एवरेज का इंडिकेटर है, डीएमए, और नीचे वाला जो है वो 200 डे मूविंग एवरेज है। ठीक है, आज निफ्टी ने अपने 100 डे के मूविंग एवरेज को ब्रेक कर दिया niftybees ने, और वो निचले स्तर पे ट्रेड करने लगी 100 डे मूविंग एवरेज को ब्रेक करके। तो इसका क्या मतलब है कि वो 200, क्या वो 200 निफ्टी का जो मूविंग एवरेज है उसको भी ब्रेक कर देगी और यहाँ आकर के टच करेगी? ये सारा चीज़ जो है वो बाज़ार में डाटा के ऊपर में हम लोग बात करेंगे, मार्केट का हम लोग सेंटीमेंट जानने की कोशिश करेंगे कि क्या घटनाएं चल रही हैं और क्या वो 200 डेज़ के मूविंग एवरेज को अगर निफ्टी ब्रेक करती है तो क्या वो नीचे चली जाएगी या वी शेप रिकवरी देने वाली है। तो चलिए दो, दोस्तों देखते हैं, स्टार्ट करते हैं अपने एनालिसिस को। मैं सारा चीज़ लिख लिया हूँ ताकि टाइम वेस्ट नहीं हो, नहीं तो फिर वीडियो के बीच में करने से बहुत टाइम ख़राब हो जाता है। और जो लोग नए जुड़े हैं दोस्तों, एक बार ईटीएफ का ट्रेडिंग कोर्स है छोटा सा, नंबर यहाँ फ्लैश आउट कर रहा होगा 6201514820। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं व्हाट्सअप करके हाई हेलो करके आप इंक्वायरी कर सकते हैं। तो दोस्तों पिक्चर थोड़ा हम बड़ा पकड़ते हैं। बात हो रही है niftybees की, क्योंकि niftybees में सिर्फ 50 स्टॉक है तो इसमें अपने को पूरी जानकारी नहीं मिलेगी। पूरे मार्केट का सिनेरियो पकड़ेंगे कि मार्केट जा क्या रहा है और मार्केट चाहता क्या है हम लोगों से, तो हम लोग पूरा कंप्लीट चीज़ समझ पाएंगे कि आखिर बाज़ार में क्या घटनाएं घट सकती हैं। बात करते हैं अगर निफ्टी 200 की, तो हम निफ्टी 200 को देखते हैं सबसे पहले। इससे बड़ा पिक्चर है निफ्टी 50 से। निफ्टी 200 में 132 जो स्टॉक है अभी वो 100 डीएमए के नीचे जा चुके हैं ऑलरेडी। ठीक है, 100 डीएमए के नीचे जा चुके हैं, जिसमें से कि 132 में से 132 कितना हो गया, टू बाई थ्री, यानी 66% स्टॉक, 66% स्टॉक आपका 100 डे मूविंग एवरेज के नीचे जा चुका है। उसमें से जो है 82 स्टॉक 132 में से 200 मूविंग डे के भी नीचे जा चुका है।
200 मूविंग स्टॉक। ये बातें स्टार्ट कहाँ से हुई मार्केट गिरना? तो इसका स्टार्टिंग पॉइंट जो एक अक्टूबर से चालू हुआ, जब चाइना ने एक राहत पैकेज की घोषणा की और अपने एफआई जो हैं लगातार पूरे महीने में आप देखेंगे कि सिर्फ रेड ही रेड बिकवाली ही बिकवाली की है। इसके ऑपोजिट जो है अपना डीआईज ने पूरे महीने में एक से लेके 18 तारीख तक लगातार खरीद की है। करीब करीब मुझे याद है कि कोरोना में तीस हज़ार करोड़ के आसपास की बिकवाली हुई थी और अभी 92,000 करोड़ की बिकवाली कर चुके हैं एफआईज। इतनी बड़ी बिकवाली के बाद भी अगर बाज़ार को अपने डीआईज थामे हुए हैं तो इसका मतलब है कि बाज़ार में ज़रूर कहीं ना कहीं से अपॉर्चुनिटी निकल करके आएगी और सारा फ़ायदा अपने डीआईज को मिलने वाला है। अभी बात करें अगर निफ्टी फिफ्टी की तो वो सेवन परसेंट अपने हाई से फॉल हो चुका है, ईयर हाई से, ठीक है, ईयर हाई से सेवन परसेंट फॉल हो चुका है। सीएनबीसी की मैं एक न्यूज़ देख रहा था, वहाँ एक सीएलए चार्टिस्ट है मिस्टर लॉरेंस ब्लैको, उनका जो कहना है कि निफ्टी फिफ्टी जो है आने वाले नेक्स्ट ट्वेंटी ट्रेडिंग डेज के अंदर अपने 200 डीएमए को टच कर सकता है। अब आप पूछेंगे 200 डीएमए निफ्टी फिफ्टी का क्या है, तो वो है तेईस हज़ार तीन सौ चौवन का, ठीक है। अभी निफ्टी चौबीस हज़ार चार सौ पचास पे है, मतलब हज़ार पॉइंट से ज़्यादा निफ्टी और गिर सकता है। तो अगर हज़ार पॉइंट गिरता है Nifty as per C L A chartist Lawrence Blacko, तो ये तेईस हज़ार तीन सौ चौवन के आसपास चल जाएगा। ऐसा एक बार पहले हो चुका है जब निफ्टी फिफ्टी ने 2024 के जनरल इलेक्शन में मार्च के महीने में 200 डीएमए को ऑलरेडी तोड़ चुका है इसी साल मार्च के महीने में। अभी हम लोग अक्टूबर पे बैठे हैं। जो सबसे ज़्यादा कंपनियां फॉल हुई हैं निफ्टी 200 के अंदर, वो सारी की सारी गवर्नमेंट कंपनियां हैं। अगर हम बात करते हैं तो आप देखेंगे कि 22 अक्टूबर के दिन, कल के दिन तक मैंने एनालिसिस किया था, आज का दिन मैं मैंने नहीं कर पाया, तो टोटल 200 डीएमए के नीचे बहुत सारी कंपनीज हैं जो कि सरकारी कंपनीज हैं, वो सारी की सारी ट्रेड कर रही हैं, जिनमें कुछ प्रमुख कंपनीज का नाम मैं बोल देता हूं आपको। इसका मतलब कहीं से बाई सेल की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं पहले आपको बता रहा हूं, वो आप अपने एनालिसिस करके आप अपना फाइनेंशियल एडवाइज़र से बात करके ख़रीदिए। जैसे container corporation, IRFC, LIC, IRCTC, bank of India और पीएनबी, ये सारी सरकारी कंपनी ऑलरेडी अपने 200 डीएमएस के नीचे में ट्रेड कर रही हैं। एशिया पैसिफिक इक्विटी स्ट्रेटजिस्ट के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है मिस्टर सुनील कौल, इनका ये कहना है कि सुनील कौल जी का ये कहना है कि बाज़ार में डीआईज ने इनफ्लो को थाम लिया है, जो अपने घरेलू हम लोग निवेशक हैं उन लोगों ने थाम लिया है। मैं आपको दिखा भी सकता हूं कि लगातार जो है।
अभी मैं आपको लेके चलता हूँ चार्ट पे और मैं आपको दिखा देता हूँ। इन लोगों ने डीआईज ने थाम लिया है और ये चीज़ जो है एक बड़ी क्रैश को आने से रोक दिया, वरना हम लोग ऑलरेडी जो है अठारह उन्नीस हज़ार पे निफ्टी के पहुंच गए होते। अभी देखते हैं एक बार चल करके कि डी I F I का डाटा देखते हैं किस प्रकार से घरेलू निवेशकों ने रोक लिया है। तो मैं इसको अगर गूगल करूं तो दोस्तों मनी कंट्रोल के वेबसाइट पे मैं आपको लेकर के आ गया हूं। एक बार इसको हम लोग देख लेते हैं, आप क्लियरली देखेंगे, देखिए लगातार सब दिन इन लोगों ने जो है नेट होलसेल बिकवाली रेड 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 रेड, ये एफ आई का डाटा है, छप्पन सौ चौरासी करोड़ की बिकवाली। इसके अगेंस्ट में ये आप देखेंगे कि अपने जो घरेलू निवेशक हैं, डी आईज हैं, उनका देखिए green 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 green, ये छप्पन हज़ार का, छप्पन सौ का बेचते हैं तो ये छः हज़ार का खरीद ले रहे हैं, ये चार हज़ार का बेच रहे हैं तो ये अंठावन सौ का खरीद ले रहे हैं, ये बाईस सौ का बेच रहे हैं तो ये बत्तीस सौ का खरीद रहे हैं। और इस प्रकार जो है इन लोगों ने बाज़ार को, अपने जो घरेलू निवेशक हैं उन्होंने बाज़ार को बखूबी थाम लिया है, वरना अपना इंडेक्स जो है बहुत नीचे चले गया होता है। और ये शायद पहला महीना ऐसा आपको दिखाई देगा कि आप यहाँ पे क्लियरली देख लीजिए, यहाँ पे एक तारीख से लेकर के, ठीक है, एक से लेकर के आप आज हम बैठे हैं तेईस तारीख तक, एक भी दिन यहाँ पे ग्रीन आपको एफ आई का नहीं दिखेगा, ठीक है। एक तारीख को तो बिकवाली पंद्रह हज़ार करोड़, तीन तारीख को बिकवाली किया, फिर आठ हज़ार करोड़ सात को बिकवाली किया। और अपना हमेशा आपको जिन्होंने पंद्रह हज़ार का बेचा तो हमने बारह हज़ार का ख़रीदा, इन्होंने यहाँ पे आठ हज़ार का बेचा तो हमने यहाँ पे तेरह हज़ार करोड़ का ख़रीदा, इन्होंने यहाँ पे पाँच हज़ार का बेचा तो हमने यहाँ पे चार हज़ार करोड़ का ख़रीदा, ठीक है। इस प्रकार से आपको देखेंगे कि डोमेस्टिक जो अपने डी आईज है उन्हीं लोगों ने, ये देखिए पूरा रेड है इनका और अपना पूरा ग्रीन है। तो सुनील कौल सर का कहना एकदम सही है कि अगर घरेलू निवेशक नहीं होते तो बड़ा क्रैश आ सकता था, लेकिन घरेलू निवेशक ने जो है बाज़ार को थाम लिया। तो मैं आशा करता हूं दोस्तों थोड़ी सी पिक्चर आपकी क्लियर हुई होगी। और अगर कोई इन्फॉर्मेशन मेरे चैनल से मिलती है आपको तो मेरे को लाइक करना ना भूलें, इससे मेरा मोटिवेशन बहुत अच्छा बढ़ जाता है। और जो लोग नए जुड़े, एक ETF का ट्रेडिंग कोर्स है, नंबर है six two zero one five one four eight two zero, इस पर आप हाई हेलो लिख करके इंक्वायरी कर सकते हैं। तो इसी के साथ साथ दोस्तों मैं वीडियो को विराम देता हूं। मिलते हैं अगले किसी नॉलेजफुल वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care friends.